UCC यानि Uniform Civil Code को लेकर स्यासी घमासान मचा हुआ है कुछ पार्टियां इसके समर्थन में हैं तो कुछ ब्रोद में खड़ी हैं हलाकि UCC पर कॉंग्रेस की क्या राय है इस पर पार्टि ने अभी तग अपना रुपसाथ नहीं किया है जिसको लेकर कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं इस पार्टि के वरिश्क नेता शर्षी थरूड ने UCC पर कॉंग्रेस की सूर्च के बारे में बताया है साथी पार्टि की चुपी के पीछे के कारण का भी खुला सक्या है थरूड ने कहा है कि जब तक सरकार की तरब से UCC पर ड्राप सामने नहीं आता है तब तक कॉंग्रेस की ओर से इस मुद्धे पर कोई टिपपणी नहीं की जाएगी शर्षी थरूड ने कहा कि UCC को लेकर एक चिंता है जो डर का आधार है हमें पहले ये देखना है कि आखिर सरकार का प्रस्ताब क्या है सरकार ने अभी तक ड्राप नहीं रखा है और ना ही हित धारकों के साथ किसी भी तरह की कोई चर्चा शूरूपी है कॉंग्रेस ने आगी कहा कि इसलिए कॉंग्रेस पार्टी ने फैसला लिया है कि वो तब तक इस मुद्य पर कुछ नहीं कहेगी जब तक कि सरकार की तरप से ड्राप सामने नहीं आता है शर्ची थर्ण ने कहा कि हमें हिंदू कोट बिल लाने के लिए भी आजादी के बाद 9 साल लगे इसलिए लोगों को समझाने में समय लगता है कि चरुपह लोगेना की च नहीं आता है इसके बडार है प्रश्रिण लेच्ट आग्राइब आग्थान समधिड हैं भूप देटारी कि सानोरी प्राइब आगिसोंगा में य। विदेटा देट टर्म बाइचने ज हमाने हैं खोतिए जना हैं, कि लिएमि टूप जाए और रिसे को है नहें लूब लुट, लूब ड्यूट जा लोहा प्रदादें कि इससे पहले कॉंग्रेस ने था सचिन पालेट ने भी उचीजी को लेकर बयान दिया उन्होंने कहा था कि बिना किसी ठोस प्रस्ताव कि इस पर बात करना हवा में तीर चलाने जैसा है उन्होंने कहा कि सरकार ने जन्ता से जुड़े मुद्दों से ध्यान भठकाने के लिए ये गूगली डाली है पालेट ने उसीसी पचली वहस और इस पर कॉंग्रेस के रुख के वारे में पूछे जाने पर कहा कि समान नागरिक सेता क्या है क्या कोई विदेग आया हैar क्या कोई प्रिस्ताव आया है क्या कोई खाका तयार किया गया है पता ही नहीं है UCC के नाम पर अलगलग अलगलग दल अलगलग धर्मगुरू अपनी राय दे रहे हैं पालेट ने आरूप लगाया कि केंसर का जानगूच का ध्यान भठकाने का काम कर रही है ताकि महंगाई और जनता से जुड़ी अन्य मुद्दों पर चर्चा ना हो बदाने की UCC बिवात तलाक और उत्परादिकार पर समान कानून लागू करने के लिए है अमल में आने पर ये देश के सभी नागरिकों पर लागू होगा दर्म जाती समदा या इस्तानी परमपराओं के आधार पर कानून में भे दबाव नहीं किया जाएगा विदियायोग ने इस पर लोगों से राय मांगी है